हेलो दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का enormous Learning पे। मैं रोहित वर्मा। आज का क्लास जो है शुरू करते हैं, ठीक है। आज प्रीमियम में रहेगा क्लास, GK, जनरल नॉलेज और जनरल साइंस के जो हैं क्वेश्चंस रहेंगे अपने पास, ठीक है। आज के क्लास में 50 क्वेश्चंस जो हैं हम करने वाले हैं, ठीक है। बेसिक लेवल के क्वेश्चन रहेंगे, ज़्यादा हार्ड नहीं रहेंगे। टारगेट आप एटलीस्ट मान के चलिए 40 प्लस तो आपका होना ही चाहिए। अगर आपको 45 प्लस करते हैं तो वेल एंड गुड, ठीक है। तो आपकी प्रिपरेशन अच्छे से चल रही है, ठीक है। 50 क्वेश्चन रहने वाले हैं आज के क्लास में। GK gs मिक्स रहेगा, ठीक है। GK gs जो है मिक्स क्वेश्चन रहेंगे। चलिए तो शुरू करते हैं। इससे पहले जो कुछ भाई अपने चैनल पर नए हैं दोस्त, ठीक है, न्यू मेंबर्स हैं, वो सब्सक्राइब कर लो। आपकी सिलेक्शन लेने में बहुत काम आएंगे ये वीडियोस, ठीक है। अच्छा कंटेंट मिलेगा आपको, ठीक है। तो जो आपके नए नए वीडियोस रहेंगे हमारे, वो सब आपको मिलते रहेंगे, ठीक है। चलिए तो चलते हैं आज के पहले क्वेश्चन की ओर। फर्स्ट क्वेश्चन जो है मेरे भाई वो है, goitre in human body is caused by the deficiency of. मानव शरीर में घेंघा जो होता है, ठीक है, वो किसकी कमी के कारण होता है? घेंघा होता है कि देखिए ये अपनी सिंपल नेक है, ठीक है, ये अपनी सिंपल गर्दन है। ये अगर गर्दन है, इसके ऊपर आपने देखा होगा बहुत बार कुछ लोगों का ऐसे इधर से बड़ा बड़ा हो गया होता है, गर्दन बाहर को निकल गई होती है, ठीक है। ये जो पोर्शन होता है इसे बोलते हैं घेंघा या गॉइटर, ठीक है। ये जो है ये किसकी कमी से होता है? ये मेरे भाई होता है आयोडीन की कमी से। ऑप्शन नंबर सी जो है आपका बिल्कुल सही आंसर है, ठीक है। आयोडीन की कमी से जो है घेंघा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर दूसरा है, what is the unit of measuring electrical resistance. Electrical resistance की बात की गई है, विद्युत प्रतिरोधक, ठीक है। रेसिस्टेंस होता है रोक, ठीक है, रोक, हाँ। तो इसका जो है यूनिट क्या होता है? एम्पियर होता है, ओम, वोल्ट या फिर जूल। ये आपके सामने ऑप्शंस हैं। चलिए ओम, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। इलेक्ट्रिकल रेसिस्टेंस का यूनिट जो है ये ओम होता है, ठीक है। इसके सिवा अगर आपको कोई भी डाउट रह जाते हैं, कुछ भी आपका क्वेश्चन हो, ठीक है, Instagram, Telegram, इन दोनों के लिंक जो है नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं। Instagram पे अगर आपका कोई भी क्वेश्चन हो तो पूछ सकते हैं, फॉलो कर सकते हैं मुझे, ठीक है। और टेलीग्राम पे आपको जो भी अपडेट रहेगा वो टेलीग्राम पे आपको दिया जाएगा। चलिए तीसरे क्वेश्चन की ओर चलते हैं। थर्ड क्वेश्चन है कि decibel is the unit of. Decibel किसकी इकाई होती है? Decibel is the unit of, बहुत बढ़िया। डेसिबल जो है ये किसकी इकाई होती है? वेल डन, ऑप्शंस आपके सामने है। Decibel is the unit of sound intensity, ठीक है। साउंड हो तो साउंड पे भी चलेगा, इंटेंसिटी हो साथ में तो वो भी बढ़िया, ठीक है। साउंड इंटेंसिटी की जो है यूनिट है, वो सॉरी साउंड इंटेंसिटी यूनिट है डेसिबल का, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्थ है। आंसर के लिए आपको ज़्यादा टाइम नहीं दिया जाएगा, ठीक है। उसके लिए आप वीडियो पॉज कर सकते हैं बीच में अगर आपको आंसर के लिए सोचने के लिए टाइम चाहिए तो, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, which of the following is an ideal metal. Metals दो टाइप के रहते हैं, ठीक है। एक नंबर पे हो गया आइडियल मेटल, ठीक है, और दूसरे नंबर पे हो गया नोबल मेटल, ठीक है। नोबल और आइडियल ये दो टाइप के रहते हैं, दोनों में डिफरेंस है, आगे आपको पता चलेगा, ठीक है। सो इन ऑप्शंस के अकॉर्डिंग आइडियल मेटल कौन सा है, वो रहेगा आपका आयरन, ठीक है। आयरन जो है ये आपका आइडियल मेटल है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। क्वेश्चन नंबर है सिक्स्थ, एड्स के बारे में क्वेश्चन है, एड्स के ऊपर, ठीक है। एड्स जो है ये इनमें से किस बेस पे होता है, ठीक है। एड्स जो है प्रोटोजोआ की वजह से है, वायरस है, बैक्टीरियल है या मिल्ड्यू है, ठीक है। AIDS occur due to which of the following reason, ठीक है। एड्स जो है एक वायरल डिसीज है, ये वायरस की वजह से होता है, ठीक है। और वर्ल्ड एड्स डे आपके लिए क्वेश्चन है, ठीक है। वर्ल्ड एड्स डे जो है वो किस डेट को मनाया जाता है, नीचे कमेंट बॉक्स में आपका आंसर आना चाहिए जी, आपका एज अ होमवर्क, ठीक है। वर्ल्ड एड्स डे किस डेट को मनाया जाता है, ऑप्शन नंबर बी इसमें सही आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर चलते हैं। सभी दोस्तों को फुल फुल क्वेश्चन जो है फिफ्टी क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं और फिफ्टी में से आउट ऑफ बताना है कि कितने क्वेश्चंस आपके सही रहे हैं, उससे मेरे को भी आपकी जो तैयारी है, प्रेपरेशन है, उसका पता चलेगा, ठीक है। ग्रीन रेवोल्यूशन के ऊपर क्वेश्चन है, हरित क्रांति के ऊपर, ठीक है। सिंपल क्वेश्चन में पूछा गया कि हरित क्रांति, ग्रीन रेवोल्यूशन जो है ये किसकी प्रोडक्शन के लिए आया था, ठीक है। ग्रीन रेवोल्यूशन के पीछे का मोटिव क्या था, ठीक है, कौन कौन सी फसलें थी इसमें। हाँ, तो ग्रीन रेवोल्यूशन जो है मेरे भाइयों, ठीक है, ये था फूड ग्रेन्स के रिलेटेड, ठीक है, फूड ग्रेन्स अनाज के रिलेटेड, ठीक है। और इसमें मेन जो दो थे, मेन थे राइस एंड बीट, चावल और गेहूं, ठीक है, ये दो मेन फूड ग्रेन्स थे इसमें। और इसके पीछे का रीजन क्या था, हंगर, हंगर होता है भूख, एंड पॉवर्टी, पॉवर्टी होता है गरीबी, ठीक है। भूख और गरीबी, इन दो वर्ड्स जो है इनको कम करना, ठीक है। भूख की वजह से कोई ना मरे और गरीबी की वजह से कोई ना मरे, क्योंकि अगर खाना नहीं होगा तो गरीबी भी होगी और भूख भी होगी। गरीबी किस वजह से होगी, क्योंकि हमारे इंडिया की जो पॉपुलेशन है ऑलमोस्ट आधी से ज़्यादा पॉपुलेशन जो है डायरेक्टली कह लीजिए या इनडायरेक्टली कह लीजिए एग्रीकल्चर से संबंधित है, ठीक है, एग्रीकल्चर से जुड़ी हुई है, उस वजह से पॉवर्टी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है, विटामिन के ऊपर क्वेश्चन है, ठीक है। सिट्रस फ्रूट्स जो होते हैं, खट्टे फ्रूट्स कहा जाता है, खट्टे फ्रूट्स जो होते हैं उन्हें सिट्रस फ्रूट कहते हैं, ठीक है। खट्टे फ्रूट जो होते हैं सिट्रस, इनमें कौन सा एसिड होता है, एसिड बी, सॉरी एसिड नहीं, विटामिन, ठीक है, बी डी बी ए या फिर सी, ठीक है। तो खट्टे फ्रूट्स जो होते हैं उनमें होता है विटामिन सी, ठीक है। सिट्रस जितने भी फ्रूट्स आएंगे ना, खट्टे जितने भी फ्रूट्स आएंगे सभी में विटामिन सी होता है, आंख बंद करके लगा दीजिए। और विटामिन सी की कमी से, डेफिशिएंसी की कमी से, ठीक है, कौन सी जो है बीमारी होती है, वो होती है स्कर्वी, ठीक है। स्कर्वी जो है विटामिन सी की कमी से होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर एट्थ है बर्निंग ऑफ कैंडल्स, ठीक है, मोमबत्तियों का जलना। जीके gs का क्वेश्चन है, सॉरी जनरल साइंस का क्वेश्चन है। मोमबत्ती का जलना जो होता है वो कौन सी प्रोसेस होती है, केमिकल चेंज होती है, फिजिकल चेंज होती है या फिर दोनों होते हैं, ठीक है। मोमबत्ती एज इट इज, ठीक है, मोमबत्ती है जलती है, तो ये कौन से प्रोसेस के अंडर आता है, ठीक है।
यहाँ से मेल्ट भी होती है, जलती भी है, ठीक है। तो ये जो जलने का होता है, ठीक है, वर्निंग होती है, वर्निंग सिचुएशन होती है, पोजीशन जब होती है, वर्निंग स्टेट में होती है, तब ये आती है केमिकल चेंज के अंडर। और जब ये मेल्ट होने लग पड़ती है, मेल्टिंग स्टेट में होती है, ठीक है, मेल्टिंग स्टेट में होती है, तब आती है फिजिकल चेंज के अंदर, ठीक है। तो आपका आंसर जो है ऑप्शन नंबर सी रहेगा, बोथ ए एंड बी, ठीक है। केमिकल चेंज भी होता है और फिजिकल चेंज भी रहता है इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है, पेपर इज मेड फ्रॉम, कागज जो है किससे, कौन से सॉल्यूशन से बनता है इनमें से, यूरिया, सेलुलोज, शुगर या फिर इथेन। यहाँ पे सॉल्यूशन की बात की गई है कि सॉल्यूशन से बनता है, ठीक है। अगर नॉर्मल फिजिकल, अ, एंटिटी में पूछा जाता तो डेफिनेटली ट्रीज रहता आपका, ठीक है। तो यहाँ के अकॉर्डिंग क्वेश्चन नंबर नाइन्थ में, ठीक है, ऑप्शंस के अकॉर्डिंग हमें हमेशा चलना है, इस बात का ध्यान रखें, ठीक है। सेलुलोज आपका आंसर सही बैठेगा ऑप्शन नंबर बी। पेपर जो है वो सेलुलोज से बनता है। इसके सिवा टेक्नोलॉजी को देखते हुए, ठीक है, कॉटन से भी पेपर बनाया जा रहा है आजकल, फ्लैक्स से पेपर बनाया जा रहा है आजकल मेरे भाइयों, हेम्प से पेपर बनाया जा रहा है, हेम्प होती है, भांग होती है, ठीक है, इससे पेपर बनाया जा रहा है। इसके सिवा जूट, जूट से पेपर बनाया जा रहा है। ये दो चार चीज़ें और हैं जिनका यूज़ किया जा रहा है पेपर बनाने में, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी आपका नाइन्थ क्वेश्चन में सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर टेंथ देख लेते हैं। सिंपल भाषा में आपको बताऊं कि सूर्य की जो किरणें हैं वो धरती तक पहुंचने के लिए कितना टाइम लेती हैं, सिंपल क्वेश्चन, ठीक है, जस्ट अ मिनट। हाँ, how long does it take sunlight to reach the surface of the earth, सूर्य की किरणें जो हैं धरती तक पहुंचने के लिए कितना समय लेती हैं। ऑप्शन नंबर ए आपका जो है सही रहेगा, approximately 8 minute and 30 second. Approximately बोल रहा हूं, अप्रोक्सीमेटली का मतलब होता है लमसम लमसम, ठीक है, लमसम लमसम मतलब एक आधा इंच या एक आधा सूत्र इधर उधर हो सकता है, ठीक है। तो ये इसका टाइम है 29 और 30, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ है, हार्डेस्ट सब्सटेंस, सबसे कठोर, कठोर पदार्थ कौन सा होता है, ठीक है। एल्यूमिनियम रहता है, आयरन रहता है, डायमंड रहता है या फिर गोल्ड। सबसे कठोर पदार्थ कौन सा होता है मेरे भाइयों? अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो मेरे भाइयों, समझ आ रहे हो क्वेश्चंस, तो उसके लिए आप एक लाइक कर सकते हैं, और अगर आप नए हैं मेरे साथ चैनल पे तो दोस्तों आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, ये आपकी फीस रहेगी मेरे को, ठीक है। लाइक और सब्सक्राइब बस इतना सा कर दीजिए अगर आपको क्वेश्चंस अच्छे से समझ आ रहे हैं तो, ठीक है। तो सबसे हार्डेस्ट जो है, सबसे हार्डेस्ट सब्सटेंस रहता है डायमंड रहता है, ठीक है। आयरन के साथ मत जाइएगा कि लोहा सबसे हार्ड होता है, नहीं, लोहे से भी हार्ड कुछ होता है और वो है डायमंड, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी इसमें आपका सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देख लेते हैं। प्लास्टिक जो है ये किस टाइप का मटेरियल होता है? प्लास्टिक, ठीक है, प्लास्टिक किस टाइप का मटेरियल होता है? आर्टिफिशियल होता है, सॉलिड होता है, नेचुरल होता है या सिंथेटिक होता है। बेसिक लेवल के क्वेश्चंस हैं, प्रैक्टिस क्लास चल रही है आपकी, 45 प्लस टारगेट होना चाहिए आप सभी का, ठीक है, 45 प्लस तो हिट करनी चाहिए, ठीक है। तो प्लास्टिक जो है मेरे भाई ये एक सिंथेटिक है, ठीक है, सिंथेटिक फाइबर में आता है प्लास्टिक, ये उस टाइप का मटेरियल है।
चलिए इसके सिवा एक चीज़ और बतानी थी मुझे आपको पीछे के क्वेश्चंस में जो सन वाला था, ठीक है, हाँ इसमें एक चीज़ बतानी थी, एक ऐड ऑन करनी है कि सूर्य जो है ये इतना टाइम लेता है, ठीक है, आपको हो गया। उसके सिवा एक क्वेश्चन आता है लाइट के ऊपर, ठीक है, लाइट के ऊपर कि लाइट की स्पीड क्या होती है, ठीक है, लाइट की स्पीड क्या होती है। तो लाइट की स्पीड पे भी क्वेश्चन रहता है। लाइट की स्पीड रहती है three into ten raise power eight, ठीक है, टेन रेज पावर एट ये रहती है लाइट की स्पीड, याद रखिए। टेन रेज पावर इसमें कंफ्यूज मत होइए, सिंपल सोच लीजिए कि आगे आठ जीरो जो है और हैं बस, ठीक है, ये एट का मीनिंग वही है कि दस के ऊपर आठ जीरो और हैं बस, ठीक है। चलिए तो चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टीन है कि मेटल्स जो है, कौन सा मेटल, मेटल आप सभी को पता है, metal good conductor of electricity रहते हैं, एक उनकी खासियत। और मेटल जो है जो गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी रहते हैं वो ऑलमोस्ट जो है उन्हें कह लीजिए कि वो सॉलिड फॉर्म में होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा क्वेश्चन है कि कौन सा मेटल जो है वो लिक्विड स्टेट में होता है, लिक्विड फॉर्म में, तरल अवस्था में, ठीक है, कौन सा होता है, तो वो होता है मर्क्यूरी, ठीक है। मर्क्यूरी जो है ये लिक्विड स्टेट में होता है। एग्जाम्पल के लिए आप थर्मोमीटर देख सकते हैं, ठीक है, जिसमें हम अपना फीवर चेक करते हैं थर्मोमीटर, उसमें मर्क्यूरी होता है, याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, chemical formula of salt. Salt जो है नमक का रासायनिक सूत्र क्या होता है, नमक का, ठीक है। ऑप्शन आपके सामने N A O H, N A C L, H C L या फिर के सी एल, ठीक है। सोडियम क्लोराइड, सोडियम क्लोराइड इनमें से कौन सा है? सोडियम क्लोराइड का जहाँ पे केमिकल नाम नेम क्या लिखा हुआ है, जल्दी से देख के बताइए, ऑप्शंस आपके सामने हैं, ठीक है। सोडियम क्लोराइड बोले तो N A C L, option number B आपका, बी के साथ जो जो दोस्त जा रहे हैं बिल्कुल सही है, ठीक है। सोडियम क्लोराइड जो है ये फॉर्मूला है साल्ट का, केमिकल फॉर्मूला सॉरी। चलिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देख लेते हैं कि हमारा आसमान जो है आप सभी को मालूम है, आसमान आप सभी देखते हैं, आसमान स्काई, ठीक है, उसका कलर जो है वो ब्लू क्यों रहता है, ठीक है, उसके नीला रंग होने की वजह क्या है? ये नाइन्थ क्लास का क्वेश्चन है, नाइन्थ साइंस का क्वेश्चन है, बेसिक क्वेश्चन है, नाइन्थ टेंथ तक आप सभी पढ़े होंगे एटलीस्ट। जितने मेरे भाई जीडी का एग्जाम के लिए देख रहे हैं, ट्रेड्समैन के लिए देख रहे हैं, नाइन्थ टेंथ तो सभी ने की ही होगी, ठीक है। तो किस वजह से होता है? ये होता है स्कैटरिंग की वजह से, ठीक है। स्कैटरिंग होता है बिखरना, रोशनी का बिखरना, ठीक है। ये एक पॉइंट लगा लीजिए इधर से, रोशनी का बिखरना, इसे बोलते हैं स्कैटरिंग, ठीक है। Due to the scattering of light जो है आसमान का कलर रंग जो है वो नीला दिखता है। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। सिंपल क्वेश्चन है, बेसिक क्वेश्चन है कि एक लाइट में जो है वो कितने रंग होते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, एक लाइट में कितने जो हैं रंग होते हैं? सिंपल, एक लाइट में सात रंग होते हैं, ठीक है। लाइट कह लीजिए, सनलाइट कह लीजिए, रेनबो कह लीजिए, ठीक है, V I V G Y O R, VIBGYOR, ठीक है। Violet, indigo, blue, green, yellow, orange और रेड। सबसे लास्ट में रहता है रेड कलर, ठीक है। और रेड कलर के ऊपर एक क्वेश्चन और बता दूं, वेवलेंथ की बात की जाए, ठीक है, सबसे ज़्यादा वेवलेंथ जो है वो रेड कलर की होती है। वेवलेंथ बोले तो क्या, वेवलेंथ क्या चीज़ होती है? वेवलेंथ होता है कि दूर से दिखाई देना, सबसे ज़्यादा दूर से कौन सा रंग जो है वो दिखाई देता है, वो होता है रेड, ठीक है, रेड कलर की वेवलेंथ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 17 है, पेनिसिलिन क्या है? ठीक है, what is penicillin? Penicillin एक एंटीबायोटिक है, ठीक है, penicillin is an antibiotic, simple question. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 18 है, गठिया किससे संबंधित है? गठिया का रोग जो होता है, ठीक है, वो किससे संबंधित है? What is arthritis related to, ठीक है, गठिया का रोग जो है वो किससे संबंधित होता है? तो ये होता है हड्डियों से संबंधित, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, गठिया का रोग हड्डियों से संबंधित होता है। इससे क्या होता है कि जॉइंट्स में जो है प्रॉब्लम आने लग पड़ते हैं, ठीक है, जॉइंट्स जो है वो अच्छे से काम नहीं करते हैं, तो उसी प्रॉब्लम को कहते हैं गठिया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 19 की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 19 है कि photosynthesis, most important question, class eighth का साइंस का क्वेश्चन है, ठीक है, एट्थ साइंस का क्वेश्चन है कि फोटोसिंथेसिस जो है वो कौन सा गैस जो है यूज करता है फोटोसिंथेसिस में। फोटोसिंथेसिस में मेन दो गैसों का काम रहता है, कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है, और ऑक्सीजन का, ठीक है, ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का रहता है काम, ठीक है। इनहेल कौन सी करता है? कार्बन डाइऑक्साइड करता है, और एक्सहेल ऑक्सीजन करता है। इनहेल और एक्सहेल, ठीक है, इनहेल होता है कि सांस को अंदर लेना, एक्सहेल होता है सांस को छोड़ना, ठीक है। पौधे जो होते हैं, पेड़ पौधे जो होते हैं, ये फोटोसिंथेसिस जो है ये पेड़ पौधों में होती है, पेड़ों में होती है। पेड़ क्या करते हैं कि कार्बन डाइऑक्साइड को इनहेल करते हैं, अंदर लेते हैं और ऑक्सीजन को छोड़ते हैं, मतलब इंसानों के बिल्कुल ऑपोजिट, इंसान जो है ऑक्सीजन लेते हैं, ठीक है, और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं। तो, तो इसमें कौन सा जो गैस है वो यूज होगा, वो होगा कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है, कार्बन डाइऑक्साइड को लेते हैं वो, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर रहेगा। ट्वेंटी क्वेश्चन देख लेते हैं, ठीक है, sound energy converted into electric energy why, ठीक है, साउंड एनर्जी जो है, ये क्वेश्चन मैंने खुद ऐड किया है बिकॉज एक लास्ट वीडियो में बाय मिस्टेकली ये क्वेश्चन मेरे से गलत हो गया था, इसमें मैंने आंसर लाउड स्पीकर कर दिया था, सो कि इसका आंसर जो है वो माइक्रोफोन है, ठीक है, इसका आंसर जो है माइक्रोफोन है। गलती हो जाती है, सभी से होती है, कोई बड़ी बात नहीं है, कोई विद्वान नहीं है इस दुनिया में, ठीक है। तो उस पर देख के कमेंट मैंने तो इसको इम्प्लीमेंट करने का सोचा, तो इसलिए मैंने बता रहा हूँ कि लाउड स्पीकर इसका आंसर गलत था, इसका आंसर माइक्रोफोन था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 21 देख लेते हैं। 50 क्वेश्चंस का क्लास रहने वाला, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेंगे और बेसिक रहेंगे जो आपकी डेफिनेटली हेल्प करेंगे एग्जाम में सिलेक्शन के लिए, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेंगे। सेमीकंडक्टर कौन सा भाई इनमें से, ठीक है, semiconductor, which of the following is semiconductor, निम्नलिखित में से कौन अर्धचालक है? बहुत बढ़िया, सेमीकंडक्टर कौन सा है? जर्मेनियम है, आयरन, सिल्वर या फिर लेड।
क्वेश्चन नंबर 21, तो इसमें सही आंसर जो है वो बैठेगा ऑप्शन नंबर ए के साथ। जर्मेनियम जो है ये सेमीकंडक्टर है। जर्मेनियम के सिवा अगर और ऑप्शन हो, सिलिकॉन का ऑप्शन रहे, बोरॉन का ऑप्शन रहे, तो आप इनके साथ भी जा सकते हैं। ये भी एक सेमीकंडक्टर है, सिलिकॉन सेमीकंडक्टर है, बोरॉन भी एक सेमीकंडक्टर है, याद रखिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर है 22 है, which of the following is a noble metal. देखिए मैंने आपको स्टार्टिंग में ही question number third fourth I think था कुछ, ठीक है, उसमें मैंने बताया था कि एक आइडियल मेटल होते हैं, एक नोबल मेटल होते हैं, ठीक है। वो क्वेश्चन था आइडियल मेटल के ऊपर, यहाँ है नोबल मेटल के ऊपर। नोबल होते हैं जो बिल्कुल प्योरिटी में रहते हैं मेटल्स, ठीक है, प्योरिटी में रहते हैं, वो होते हैं नोबल मेटल्स, उन्हें जो दूसरों के साथ रिएक्ट नहीं करते, ठीक है, don't react with other metal, ठीक है। तो ऑप्शंस आपके सामने हैं, बताइए जल्दी से आंसर। ये आपकी नॉलेज के लिए एक्स्ट्रा एड ऑन कर देता हूं मैं आपको, ताकि आप कल को किसी और भी लेवल का एग्जाम दे, कुछ और भी करें तो आपको कोई इशू ना आए, ठीक है। तो इनमें गोल्ड जो है मेरे भाइयों, ठीक है, गोल्ड जो है एक नोबल मेटल है। अगर बात करते आइडल मेटल की तो आइडल मेटल आयरन रहता और गोल्ड जो है रहता है noble metal. Option number B आपका सही आंसर है इसमें, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 23 है कि चार्ज्ड एटम जो होता है उसके पास कितने पार्टिकल्स होते हैं? How many particles does a charge atom have? Charge atom के पास 3 पार्टिकल होते हैं, ठीक है, option number A. Charge particle के पास, चार्ज एटम के पास 3 पार्टिकल होते हैं, ऑप्शन नंबर ए आपका सही आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 24 है, इलेक्ट्रिक करंट मेजर करने के लिए कौन सा इंस्ट्रूमेंट जो है यूज किया जाता है? विद्युत धारा को मापने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? बेसिक क्वेश्चन है, गलत नहीं करनी है। GK GS most important role play करेगा आपके एग्जाम में, ठीक है। तो बताइए कि इलेक्ट्रिक करंट मेजर करने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? बिल्कुल सही, तो वो किया जाता है एमीटर का, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। एमीटर का प्रयोग किया जाता है इलेक्ट्रिक करंट मेजर करने के लिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर है 25। मिक्सअप क्वेश्चन रहेंगे मेरे भाई GK gs के, ठीक है। बीच में कुछ gk के क्वेश्चन आ जाएंगे, बीच में कुछ gs के क्वेश्चन आ जाएंगे, जनरल साइंस के, ठीक है। Which of the following is a bacterial disease? Bacterial disease इनमें से कौन सी है जो बैक्टीरिया के थ्रू फैलती है? कुछ डिसीज होती हैं वो वायरल डिजीजेज होती हैं, वायरस से फैलती हैं। कुछ डिसीजेज बैक्टीरियल होती हैं, कुछ डिसीजेज इन्फेक्शियस डिसीजेज होती हैं, इन्फेक्शन से फैलती हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बात की गई है वायरल डिसीज की, तो वायरल डिसीज आता है टीबी, जिसे हम ट्यूबरक्लोसिस बोलते हैं। ट्यूबरक्लोसिस कहाँ इफेक्ट करता है? ये लंग्स में इफेक्ट करता है, ठीक है, अपने लंग्स में इफेक्ट करता है ट्यूबरक्लोसिस जो है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी जो है इसमें आपका बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 26 है, हैवीएस्ट रे के ऊपर क्वेश्चन है, क्वेश्चन जनरल साइंस का है, ठीक है, कि इनमें से सबसे बारीक किरण जो है वो कौन सी होती है? Which of the following is the heaviest ray? Gamma ray, alpha ray, beta ray या फिर एक्स रे। कौन सी रे जो है सबसे भारी होती है? हैवीएस्ट रे, क्वेश्चन नंबर 26, ठीक है। तो इसमें आपका आंसर जाएगा अल्फा रे के साथ, ठीक है। अल्फा रे जो है ये हैवीएस्ट रे होती है, ठीक है, heaviest ray alpha ray. Option number B जो है क्वेश्चन नंबर 26 का बिल्कुल सही है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर है 27 हेमोग्लोबिन के ऊपर। Haemoglobin in blood, in the blood is a complex protein rich in haemoglobin simple, ठीक है, हेमोग्लोबिन जो है वो खून में होता है, ठीक है, उसी की वजह से जो है खून का रंग लाल होता है। अगर क्वेश्चन आ जाए कि हमारे खून का रंग जो है, ब्लड का कलर जो है रेड क्यों होता है, किसकी वजह से होता है, सिंपल हेमोग्लोबिन के साथ जा सकते हैं। उसी के ऊपर एक और पीछे क्वेश्चन आ जाए कि हेमोग्लोबिन में कौन सा जो है रिच प्रोटीन होते हैं, कॉम्प्लेक्स प्रोटीन रहते हैं हेमोग्लोबिन में, ठीक है, तो वो आपके सामने ऑप्शंस हैं, तो वो रहते हैं आयरन के, ठीक है, आयरन रहता है, rich in iron in haemoglobin, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसमें आपका सही जवाब है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर है 28, chemical formula of laughing gas. एक लॉफिंग गैस होती है, आप सभी ने नाइन्थ में पढ़ा होगा, नाइन्थ में जैसे ही आपने केमिस्ट्री पढ़ी होगी, केमिस्ट्री खोली होगी, डेफिनेटली आपके टीचर्स ने बताया होगा या सीनियर्स ने बताया होगा कि डेफिनेटली एक लॉफिंग गैस होती है जिसे सूंघने से इंसान जो है वो हंसने लग पड़ता है, हंसता रहता है उसके सूंघ, ठीक है, उसको स्मेल करने के बाद। तो वो कौन सी गैस होती है, उस गैस का नाम बताइए जल्दी से, ठीक है। उस गैस का नाम होता है निट्रस ऑक्साइड, ठीक है, और निट्रस ऑक्साइड का केमिकल फार्मूला बता दीजिए जल्दी से। ऑप्शंस यहाँ पे हैं, केमिकल फार्मूला यहाँ पे लिखे हैं, फुल नेम मैं लिख देता हूँ, ठीक है। निट्रस ऑक्साइड कहते हैं उसको, और निट्रस ऑक्साइड का फॉर्मूला क्या है जल्दी से, निट्रस ऑक्साइड का फॉर्मूला है एन टू ओ, ठीक है, option number C, N O two नहीं, ठीक है, N two O, option number C जो है बिल्कुल सही जवाब है। Chemical formula of laughing gas is nitrous oxide, N two O, option number C इसमें सही जवाब है, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 29 है कि नोबल गैस कौन सी होती है। पीछे क्वेश्चन था कि नोबल मेटल कौन सा होता है, ठीक है, यहाँ पे क्वेश्चन आ गया कि नोबल गैस, ठीक है, क्वेश्चन को हमेशा ध्यान से पढ़िए, sorry not a noble gas, इसमें नॉट भी मेंशन है, ठीक है, क्वेश्चंस को ध्यान से पढ़िए। निम्नलिखित में से कौन सी गैस एक उत्कृष्ट गैस नहीं है, नोबल गैस इनमें से नहीं है, ठीक है, वह कौन सी है, और वो सिंपल रहता है, नॉन नोबल गैस कह लीजिए, वो आती है अपनी ऑक्सीजन, ठीक है, जो नोबल नहीं है वो है ऑक्सीजन, ठीक है, ऑक्सीजन आइडियल में रहेगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए जो है इसमें आपका सही आंसर बैठेगा, option number A, oxygen is a not a noble gas. Question number 30 की ओर देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 30 है कि बोन्स, हड्डियां जो हमारी होती हैं, ठीक है, उनको कौन सा विटामिन जो है वो स्ट्रेंथ देता है, मजबूत कौन से विटामिन के थ्रू करते हैं, ठीक है। आप सभी ने सुना होगा दूध पीजिए, मिल्क, ठीक है, मिल्क के थ्रू हड्डियां जो है हमारी स्ट्रांग होंगी, ठीक है। सनलाइट में बैठिए, ये आपने डेफिनेटली सुनी होंगी चीजें, सूर्य की किरणों में बैठिए, उससे थोड़ी हड्डियां जो हैं स्ट्रांग होंगी, ठीक है। तो इनमें कौन सा विटामिन होता है, अगर आपको इनका विटामिन पता है तो डेफिनेटली आंसर भी दे देंगे, ठीक है। इनमें कौन सा विटामिन होता है, विटामिन डी, ठीक है, जिसकी कमी से विटामिन डी की डेफिशिएंसी, डेफिशिएंसी होता है कमी से, ठीक है, विटामिन डी की कमी से क्या होता है, रिकेट्स, रिकेट्स बीमारी का नाम है, जिससे कि हड्डियां जो है हमारी कमजोर हो जाती हैं, सॉफ्ट हो जाती हैं, बेंड होने लग पड़ती हैं इजीली, ठीक है, वो होती है रिकेट्स, ये बीमारी का नाम है, डिजीज है ये, ठीक है। तो ये होती है विटामिन डी की कमी से, ठीक है, और विटामिन डी जो है इंपॉर्टेंट रहता है हड्डियों के लिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर है thirty one, BCG vaccination is used for. BCG जो टीकाकरण है, वैक्सीनेशन है, उसका प्रयोग किसके लिए किया जाता है? सिंपल क्वेश्चन है, ठीक है, किसके लिए किया जाता है? डेंगू के लिए, प्लेग के लिए, टाइफाइड के लिए, या फिर किसी के लिए भी नहीं। BCG vaccination is used for. देखिए एक चीज़ का हमेशा एग्जाम में ध्यान रखिएगा, ठीक है, ये आपको एक टिप बता रहा हूँ, नेगेटिव मार्किंग रहेगी। आजकल हर एग्जाम में नेगेटिव मार्किंग रहती है, आप कोई भी एग्जाम दो, ठीक है, नेगेटिव मार्किंग रहती है, ठीक है। Point two five, zero point two five की नेगेटिव मार्किंग रहेगी आपकी, ठीक है, इसका याद रखिए, ठीक है। तो अगर कोई क्वेश्चन नहीं आता है आपको, सिंपली उसको स्किप कर दो। अगर डाउट है फिफ्टी फिफ्टी हो तो ट्राई करो गैस लगा के, अगर नहीं आता तो सिंपली स्किप कर दो, गलत करने का कोई फायदा नहीं है। अगर आप गलत करोगे तो गलत करोगे तो टू पॉइंट टू फाइव मार्क्स जो है आपके माइनस में जाएंगे, क्योंकि एक नंबर आर्मी में एक क्वेश्चन जो है वो दो नंबर का होता है, ठीक है। गलत करोगे दो नंबर तो इसके जाएंगे ही जाएंगे, साथ में पॉइंट टू फाइव जो है और चले जाएंगे। सो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए, तो इसका आंसर आपका रहेगा ऑप्शन नंबर डी के साथ, नन ऑफ दिस, ठीक है। बीसीजी जो है ये टीबी के लिए वैक्सीनेशन होती है, ट्यूबरक्लोसिस के लिए, ठीक है, जो कि अफेक्ट करता है कहाँ पे, लंग्स में, ठीक है, लंग्स में इफेक्ट करता है टीबी, जो कि आपको मैं पीछे के क्वेश्चन में भी एक्सप्लेन कर चुका हूँ, ठीक है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है ब्रास कंटेंट्स के ऊपर, पीतल के बर्तनों के ऊपर, ठीक है। पीतल जो है उसमें किस किस का मिक्सचर जो है वो होता है, ठीक है। बेसिक क्वेश्चन है, कोई कंफ्यूजन नहीं रहना चाहिए, अच्छे से समझ आ रहे होंगे आपको क्वेश्चन। अगर आपको नहीं आते हैं समझ तो मुझे बताइए, और इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है समझाने में, मैं और इंप्रूव करूंगा। अगर आपको लगता है कि ये क्वेश्चन समझ नहीं आ रहे हैं, थोड़ा सिंपल बता रहा हूँ या और एक्सप्लेन करके बताऊँ, तो डेफिनेटली आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, सोशल हैंडल्स पे कॉन्टैक्ट करके बता सकते हैं। अगर आपको कोई कमी लगती है तो डेफिनेटली इंप्रूवमेंट होगी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू जो है इसमें रहता है कॉपर और जिंक, ठीक है, कॉपर और जिंक का मिक्सचर रहता है। ये क्यों रहता है? इससे क्या होता है कि जो ब्रास है, पीतल है, ये हार्ड होती है, हार्डनेस आती है इससे, कठोरता, ठीक है, कठोर हो जाते हैं बर्तन, इसी वजह से इसमें कॉपर और जिंक का मिक्सचर किया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री देखते हैं कि पेंसिल जो होती है, अपनी पेंसिल आप सभी ने यूज की है, डेफिनेटली सभी ने की है, ठीक है। पेंसिल को मैन्युफैक्चर करने के लिए इनमें से कौन सा मटेरियल जो है वो यूज किया जाता है, ठीक है, carbon, coal, milk, mica, mica, sorry mica नहीं, माइका या फिर ग्रेफाइट, ठीक है। Graphite is the right answer, option number D. Graphite का जो यूज किया जाता है मैन्युफैक्चर करने के लिए किसको, पेंसिल को। पेंसिल को मैन्युफैक्चर करने के लिए ग्रेफाइट का इस्तेमाल होता है, जो कि ऑप्शन नंबर हमारा डी है, बिल्कुल सही। नेक्स्ट क्वेश्चन बैठता है, क्वेश्चन है कि मेन कंपोनेंट या कह लीजिए कि मेजर कंपोनेंट ऑफ बायोगैस, ठीक है, इनमें से मेजर कंपोनेंट कौन सा है बायोगैस का? निम्नलिखित में से कौन बायोगैस का प्रमुख घटक है? बायोगैस का प्रमुख घटक कौन सा है? कार्बन है, हीलियम है, मीथेन है या फिर ऑक्सीजन।
Well done. Question number 34 और आपका सही आंसर जो है वो जाएगा ऑप्शन नंबर सी के साथ, मीथेन, ठीक है। इसे आप बायोगैस कहिए या फिर नेचुरल गैस कहिए, ठीक है। नेचुरल गैस होता है कई जगहों पे, कई जगहों पे गोबर गैस भी होता है मेंशन, ठीक है। ये एक ही नाम है, नेचुरल गैस, गोबर गैस, बायोगैस, ठीक है। इनका मेन जो कंपोनेंट है वो रहेगा आपका methane. Option number C question number 34 का सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 35 है कि पीरियोडिक टेबल जो है, पीरियोडिक टेबल नाइन्थ की क्लास में आपने सभी ने केमिस्ट्री पढ़ी है, नाइन्थ तो एड ऑन हुए ही होंगे। केमिस्ट्री ऐसा सब्जेक्ट है जिससे आप सभी रूबरू भी हुए होंगे, ठीक है। तो केमिस्ट्री में पीरियोडिक टेबल आपने देखा होगा, ठीक है, उसमें जो है वो किसके ऊपर बेस्ड रहता है पीरियोडिक टेबल? एटॉमिक वॉल्यूम्स के ऊपर रहता है, वेट के ऊपर रहता है, रेडियस के ऊपर रहता है या फिर नंबर के ऊपर रहता है, ठीक है। चलिए जल्दी से, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। और ये रहता है एटॉमिक नंबर के ऊपर, ठीक है, एटॉमिक नंबर के ऊपर बेस रहता है। एटॉमिक नंबर होते हैं, नंबर नहीं तो आप मास भी कह सकते हैं। अगर आप पूरा केमिस्ट्री को फॉलो करेंगे तो आप मास कहिए, ठीक है, एटॉमिक मास के ऊपर। Otherwise atomic number, atomic mass एक ही चीज है, ठीक है। चलिए, और यहाँ पे टोटल जो है, टोटल कितने होते हैं केमिकल्स, वो होते हैं 118, ठीक है, टोटल नंबर 118। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 36 देख लेते हैं। Orange is a rich source of which vitamin. ये क्वेश्चन किसी भाई का गलत नहीं होना चाहिए, किसी भी दोस्त का गलत नहीं होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि स्टार्टिंग के ही पहले टॉप 10 क्वेश्चंस में ही क्वेश्चन था सिट्रस फ्रूट्स वाला, उसको मैंने आपको एक्सप्लेन किया था कि सिट्रस फ्रूट्स जितने भी होते हैं उनमें कौन सा केमिकल होता है, ठीक है। तो सेम वही क्वेश्चन है, बस उसको थोड़ा सा ऊपर नीचे करके बोला गया कि संतरा जो होता है उसमें कौन सा विटामिन ज़्यादा होता है। डेफिनेटली आंख बंद करके सी, ऑप्शन नंबर सी, ओ sorry vitamin C, option number A और विटामिन सी, क्योंकि संतरा जो है ये खट्टा फ्रूट है, सिट्रस फ्रूट है, तो सिट्रस सभी फ्रूट्स में जो है विटामिन सी ही रहेगा। ऑप्शन नंबर ए जो आपका सही आंसर बैठेगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, मेल्टिंग पॉइंट ऑफ आइस, ठीक है, मेल्टिंग पॉइंट ऑफ आइस। देखिए एक चीज और ध्यान रखिए, जब मेल्टिंग पॉइंट की बात की जाती है, टेम्परेचर पे ऊपर बात की जाती है ना, सॉरी टेम्परेचर जब आता है, टेम्परेचर दो बेसिस पे मेजर किया जाता है, एक किया जाता है सेल्सियस में, डिग्री सेल्सियस में, और एक किया जाता है फ़ारेनहाइट में, ठीक है। ये चीज़ का ध्यान रखिए, फ़ारेनहाइट और सेल्सियस का, ठीक है। अगर मेल्टिंग पॉइंट पूछा गया आइस का, ठीक है, तो मेल्टिंग पॉइंट आइस का क्या है, 0 degree Celsius, option number C आपका सही है, ठीक है, 0 डिग्री सेल्सियस है, सेल्सियस में 0 डिग्री। और अगर पूछ लिया जाता कि फ़ारेनहाइट होता, यहाँ पे सी की जगह एफ लिखा होता, ठीक है, तो फ़ारेनहाइट आता 32 डिग्री फ़ारेनहाइट, ठीक है। आइस का मेल्टिंग पॉइंट जो है फ़ारेनहाइट के बेस पे 32 डिग्री है और सेल्सियस के बेस पे 0 डिग्री है, ठीक है, ये इसका मेल्टिंग पॉइंट है। नेक्स्ट पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर है 38।
Which of the following is an important metal used to iron produce stainless steel. हाँ, इनमें से सिंपल आपको मैं बताता हूँ कि इनमें से कौन सा ऐसा मेटल है जिसको आयरन के साथ हम यूज करते हैं, लोहे के साथ यूज करते हैं, ताकि हमारी जो है स्टेनलेस स्टील बने। स्टेनलेस स्टील कौन सी होती है कि जो बिल्कुल आप देखते हैं ना आजकल की शाइन होती है, जिनके ऊपर बिल्कुल कोई दाग धब्बे नहीं होते हैं लोहे के ऊपर, जहाँ स्टील के जो आती हैं चीज़ें आती हैं, पाइप वगैरह हो गए, कुछ भी हो गए, फ्रेम्स हो गए, उनके ऊपर बिल्कुल एक शाइन ऐसी रहती है, कोई दाग नहीं होता, कोई धब्बा नहीं होता। उसके लिए वैसी स्टील बनाने के लिए लोहे के साथ हम दूसरा प्रोडक्ट जो है वो कौन सा इस्तेमाल करते हैं, कौन सा मेटल जो है यूज करते हैं, ठीक है। तो उसके लिए हम करते हैं क्रोमियम को, ठीक है, option number C, iron, iron plus chromium is equals to stainless. Stain होते हैं दाग धब्बे, ठीक है, स्टेन से याद रखिए, अगर स्टेनलेस नहीं पता चलता पूरा स्टेन याद रखिए, स्टेन होते हैं दाग धब्बे, ठीक है, और लेस हो गया कम, ठीक है, जिन पे कम हो या बिल्कुल ना के बराबर हो, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी इसमें आपका सही आंसर रहेगा। उम्मीद करता हूँ क्वेश्चंस आपको अच्छे से समझ आ रहे हो, जो जो पढ़ा रहा हूँ दिमाग में बैठ रहा हो, भूले ना कुछ भी, यही एक अच्छा रास्ता है और इसी के थ्रू आपको सिलेक्शन मिलना भी है, ठीक है। Instrument is used to see heavenly bodies, ठीक है, हेवनली, हेवन, आकाश, ऊपर आसमान में जो है बॉडीज देखने के लिए, बॉडीज किसी भी चीज़ को कह लीजिए आप, स्टार्स हो गए, प्लैनेट्स हो गए या कुछ भी, ठीक है, उन सभी को बॉडीज की कैटेगरी में रखा जाएगा। उनको देखने के लिए कौन सा जो इंस्ट्रूमेंट है यूज किया जाता है? आकाशीय पिंडों को देखने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? पेरिस्कोप, टेलीस्कोप, माइक्रोस्कोप या फिर इनमें से कोई नहीं, ठीक है। ऑप्शंस आपके सामने हैं, किसका प्रयोग किया जाता है, जल्दी से आंसर देते जाइए। ओके, क्वेश्चन नंबर 39, ठीक है, ओके, तो आपका आंसर जो है वो बैठेगा टेलीस्कोप, ठीक है। टेलीस्कोप का हम प्रयोग करते हैं हेवनली बॉडीज देखने में, जहाँ कह लीजिए कि आकाश के ऊपर की बॉडीज, हमारी धरती के बाहर की चीज़ें देखने के लिए टेलीस्कोप का प्रयोग करते हैं, जो कि बहुत दूर की चीज़ें जो है बिल्कुल क्लोज करके दिखा देता है। उसके सिवा ऑप्शन नंबर ये है पेरिस्कोप है। पेरिस्कोप का कहाँ इस्तेमाल करते हैं? सबमरीन आप सभी को मालूम होगा, ठीक है, आप आर्म्ड फोर्स की तैयारी कर रहे हैं, वेल्ट फोर्स की तैयारी कर रहे हैं, सबमरीन आप सभी को मालूम होगा। सबमरीन जो है उसके ऊपर से जो स्कोप निकाल के देखा जाता है, आगे की लोकेशन देखी जाती है, ठीक है, उसे पेरिस्कोप बोलते हैं। और माइक्रोस्कोप जो है ये छोटी-छोटी चीज़ों को, बैक्टीरियाज वगैरह हो गए, इन चीज़ों को देखने के लिए माइक्रोस्कोप का जो है इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर है 40। ब्लड जो है, खून जो है, हमारा रक्त, वो बॉडी के किस पार्ट में प्यूरिफाइड होता है या कह लीजिए कि शुद्ध होता है? ब्लड, ठीक है, बॉडी के किस पार्ट में प्यूरिफाइड होता है या फिर शुद्ध होता है?
और ये होता है क्वेश्चन नंबर 40 के साथ चलते हुए ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, किडनी। किडनी जो है ब्लड प्योरीफाई करती है, ब्लड को शुद्ध करती है, सिंपल आप कह सकते हैं ऐसे, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी जो आपका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। हार्ट का क्या काम रहता है, ब्लड में पंपिंग करता है, ठीक है, पंपिंग आगे बॉडी के दूसरे पार्ट्स तक पहुंचाने का काम करता है। ओके, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एक और, ठीक है, कि ह्यूमन बॉडी जो होती है, जन, सिंपल आप कह लीजिए जनरली आमतौर पे जो रहती हैं, ठीक है, ह्यूमन बॉडी में ब्लड की क्वांटिटी क्या रहती है, ठीक है। ब्लड जो है मेजर किया जाता है गैलन्स के बेस पे, ठीक है। बेसिक जो ब्लड रहता है 1.2 से 1.5 गैलन तक रहता है पर ह्यूमन बीइंग के हिसाब से, ठीक है। और इसका जो है आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी 7%, ठीक है। ब्लड कितना होता है, ध्यान से सुनिएगा, आपकी बॉडी हो चाहे मेरी बॉडी हो, किसी की भी बॉडी हो, हमारा जो वेट होगा ना, ठीक है, हमारा जो टोटल वेट होगा, वेट का 7% जितना वेट आएगा वो हमारा ब्लड रहेगा, ठीक है। अगर मान लीजिए कि किसी व्यक्ति का वेट है 100 केजी है, ठीक है, ठीक है, एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूँ, तो उसमें 7 केजी जो है ब्लड होगा उसकी बॉडी में, ठीक है, समझ गए, सिंपल बेसिक चीज़ बता दी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 42 है, LPG is a hydrocarbon consisting of mixture of. LPG hydrocarbon आ गया ना, तो यहाँ से क्वेश्चन बदल गया आपका। अगर हाइड्रोकार्बन नहीं होता यहाँ पे, ठीक है, अगर पूछा जाता सिंपल एलपीजी जो है किसका मिक्सचर है, तो उसमें मीथेन भी आना था, बुटेन भी आना था और प्रोपेन भी आना था, ठीक है, उसमें फिर तीनों चारों आते। अगर हाइड्रोकार्बन आ गया है यहाँ पे, तो फिर यहाँ पे जो है एलपीजी जो है ये किसका मिक्सचर बैठेगा, ऑप्शंस आपके सामने है, methane butane, propane butane, ethane butane या ethane and propane. Question number 42, ठीक है, तो फिर ये बैठेगा प्रोपेन और बुटेन का क्वेश्चन, ठीक है, प्रो, प्रोपेन और बुटेन का मिक्सचर बैठेगा, ठीक है, जिसमें कि प्रोपेन की क्वांटिटी है वो 3 होती है और बुटेन जो है वो 4 होते हैं, ठीक है। 42 ऑप्शन नंबर बी, प्रोपेन 3 और बुटेन 4। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर है 43, natural gas mainly consist of. Natural gas जो होती है, प्राकृतिक गैस में मुख्य रूप में शामिल क्या होता है? क्वेश्चन नंबर 43, बहुत बढ़िया, जल्दी से आंसर दो सभी बच्चे। नीचे कमेंट बॉक्स खुले हैं, लाइव चैट आपके लिए खुली है, सब ओपन है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 43 और इसका आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर ए के साथ, मीथेन जो है अपना सही आंसर बैठेगा, क्योंकि मैंने आपको पीछे भी बताया, पीछे भी क्वेश्चन था ना एक, ठीक है, बायोगैस के ऊपर मैंने आपको बोला बायोगैस, नेचुरल गैस, गोबर गैस, ये एक ही नाम है। बायोगैस वाले में भी आंसर अपने ने क्या दिया, मीथेन, ठीक है, यहाँ पे नेचुरल गैस करके पूछ लिया मैंने, ठीक है। क्वेश्चन चेंज करना है, कंफ्यूज करना है, एग्जामिनर भी यही करता है, बच्चों को कंफ्यूज करता है, मैंने भी आपको कंफ्यूज करना है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए मीथेन आपका सही आंसर बैठेगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 44 है, मैक्सिमम फोटोसिंथेसिस जो है वो किस लाइट में होती है? मैक्सिमम फोटोसिंथेसिस ये मैं एक पीछे की एक वीडियो में करवाया था, उसमें बहुत से बच्चों के कमेंट आ रहे थे, तो मेरी बात सुनो मेरे प्यारे भाइयों, ध्यान से सुनो, ठीक है।
हमें जो है वो चलना होता है किस बेस पे, अपने क्वेश्चन और उसके ऑप्शंस के बेस में। अगर यहाँ पे अब रेड है ही नहीं तो हम रेड कहाँ से ऐड करेंगे, मेरे को बताओ, ठीक है। हम इसका आंसर रेड कैसे लिख देंगे, कौन सा ऑप्शन डालेंगे, ऑप्शन नंबर ई डालेंगे क्या रेड में, जब ऑप्शन में दिया ही नहीं हुआ है तो, ठीक है। रेड और ध्यान से सुनो, रेड और ब्लू ये दो लाइटें हैं जिनमें सबसे ज्यादा फोटोसिंथेसिस जो है वो होती है, ठीक है, सबसे ज्यादा रेड और ब्लू में। रेड नहीं है पर ब्लू तो है, ब्लू तो है ना, तो सिंपल हम ऑप्शन नंबर ए के साथ जा सकते हैं, ब्लू लाइट में होती है, ठीक है। अब रेड नहीं है तो रेड छोड़ दो, अगर यहाँ पे ब्लू नहीं होती, ब्लू की जगह रेड होती तो डेफिनेटली रेड के साथ जाते, ये चीज का ध्यान रखो, ठीक है। रेड में भी होती है और ब्लू में भी होती है, ठीक है, ऑप्शंस के अकॉर्डिंग चलना है, इस चीज को समझिए, ठीक है। ऑप्शन नंबर इसमें ए हमारा सही रहेगा, ठीक है, ब्लू लाइट। क्वेश्चन नंबर है 45 है, main organ of respiratory system in human body. Human body में रेस्पिरेशन का मेन काम जो है वो कौन करता है, वो करते हैं हमारे लंग्स। बेसिक क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सॉरी क्लास एट्थ का है। रेस्पिरेटरी सिस्टम आप सभी ने बनाया होगा, बड़े बार बनाया होगा, साइंस के टीचर ने बनवाया होगा। तो उसमें लंग्स जो है वो रेस्पिरेटरी सिस्टम में सबसे मेन रोल जो है वो प्ले करते हैं। सभी दोस्तों को लास्ट तक 50 क्वेश्चन करने हैं, 4 क्वेश्चन और बचे हैं और टोटल अपना बताना है कि टोटल जो है मेरे भाइयों कितने क्वेश्चन आपके सही रहे हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सॉरी 46 देख लेते हैं कि कुत्ते के काटने से कौन सी बीमारी होती है, disease caused by the bite of dog, ठीक है। कुत्ते के काटने से कौन सी बीमारी जो है अपने को होती है? वेल डन, डेंगू फीवर नहीं होता है, मलेरिया नहीं होता है, कॉलरा नहीं होता है, ठीक है। ये होती है rabies, option number C. Rabies जो डिजीज है ये होती है white of due to the bite of dog, या कुत्ते के काटने से रेबिज नाम की बीमारी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर है 47, जनरल साइंस का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि डाइजेशन के बाद जो हम प्रोटीन्स कुछ भी खाते हैं, जिस चीज़ में प्रोटीन्स होते हैं वो डाइजेशन होने के बाद कहाँ जाते हैं, ठीक है, उनका क्या बन जाता है, या हम उनको क्या बोलते हैं, किस में कन्वर्ट हो जाते हैं, सिंपल बात, ठीक है। प्रोटीन डाइजेशन के बाद किस में कन्वर्ट होते हैं, ठीक है। तो प्रोटीन जो है मेरे भाइयों वो डाइजेशन के बाद एमिनो एसिड बन जाता है, ठीक है। प्रोटीन डाइजेशन के बाद एमिनो एसिड में कन्वर्ट हो जाते हैं, option number D. Next question है, क्वेश्चन मैं आपको इतने प्यार से और इतने सरल तरीके से समझा रहा हूं कि आपको ये क्वेश्चन भूलने नहीं चाहिए एग्जाम तक, स्पेशली तो एग्जाम तक, उसके बाद चाहे भूल जाओ कोई बात नहीं, बट जब तक आपका सिलेक्शन नहीं हो जाता, जब तक यूनिफॉर्म नहीं मिल जाती, तब तक ये क्वेश्चन दिमाग में रहने ही चाहिए। और एक ही बार पढ़ने से क्वेश्चन दिमाग में नहीं रहते हैं। आज आपने 50 क्वेश्चन पढ़े, मान लीजिए आप बिल्कुल फ्रेशर हैं, 50 पढ़े एक बार, और अगर आप बोलेंगे नहीं अभी मेरे को समझ आ गया, बट नहीं, थोड़ी देर बाद आप फिर से करके देखिएगा, आपको 50 में से हार्डली 10 या 15 क्वेश्चन याद रहेंगे, बाकी के आपको भूल जाएंगे, ठीक है। एटलीस्ट एक या दो रीडिंग देना पड़ता है, एक या दो बार पढ़ोगे, सॉरी एक से ज़्यादा, दो या तीन बार पढ़ोगे, ठीक है, तो आपके दिमाग में ये चीज़ें जो है वो बैठेंगी, ठीक है। तो बेसिक क्वेश्चन है बेसिक यूनिट ऑफ लाइफ के ऊपर कि बेसिक यूनिट ऑफ लाइफ का क्या है, वो है सेल, ठीक है। बेसिक क्वेश्चन था और बेसिक यूनिट ऑफ लाइफ भी सेल है, ठीक है।
Option number C. Next question है, क्वेश्चन नंबर 49 है, टाइफाइड के ऊपर क्वेश्चन है कि टाइफाइड जो है वो किसके कारण होता है? बैक्टीरिया के कारण, प्रोटोजोआ के कारण, वायरस या फिर प्रोटीन के कारण। टाइफाइड, टाइफाइड कॉमन बीमारी है, ठीक है, बुखार आता है टाइफाइड का, लमसम लमसम 11 डेज का फीवर रहता है, ठीक है। टाइफाइड में बहुत कमजोरी हो जाती है, वीकनेस हो जाती है बहुत ज़्यादा, ठीक है, थकावट होती है, बहुत बढ़िया, ठीक है। तो ये एक बैक्टीरियल डिजीज़ है, ठीक है, बैक्टीरिया की वजह से होता है। इस बैक्टीरिया का नाम देख लो, ठीक है, बैक्टीरियल ऑप्शन नंबर ए है, ठीक है, सैलमोनेला, सैल्मोनेला, ठीक है, सैल्मोनेला बैक्टीरिया का नाम है जिसकी वजह से टाइफाइड होता है। ये आएगा नहीं, अगर नर्सिंग के स्टूडेंट हो आप, ठीक है, नर्सिंग असिस्टेंट की तैयारी कर रहे हो तो ये नाम याद रख लो, फिर आपसे नाम पूछे जा सकते हैं। अगर आप नर्सिंग के सिवा और ट्रेड्स की कर रहे हो तो फिर आपसे ये नाम नहीं पूछे जाएंगे, सिंपल बैक्टीरिया पूछा जाएगा, टाइफाइड बैक्टीरिया की वजह से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर है 50, the process of rusting iron is called. लोहे को जंग लगने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? सिंपल, ठीक है, लोहे को अगर जंग लग रहा है तो उसके पीछे का क्या प्रॉब्लम है, ठीक है, मतलब क्या वजह है, प्रोसेस क्या रहा है, वो रहा है ऑक्सीडेशन, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। कैसे? लोहा जब जो है, आयरन जो है, आयरन की कोई भी चीज़ जो है जब एयर और वाटर के कॉन्टैक्ट में आती है, एयर प्लस वाटर के कॉन्टैक्ट में आती है, तब उसको जो है रस्टिंग होना शुरू हो जाता है, ठीक है, जंग लगना जो उसको आप कह लीजिए शुरू हो जाता है, ठीक है। तो ऑक्सीडेशन जो अपना बिल्कुल सही आंसर रहेगा, ठीक है मेरे भाइयों। सो, आज का वीडियो जो है उसमें 50 क्वेश्चंस थे, 50 क्वेश्चन हमारे कंप्लीट हो चुके हैं। अभी आप सभी बता दीजिए कितने क्वेश्चंस हुए हैं। और उसके सिवा एक और मेन चीज़, ठीक है, कि जो जो मेरे भाई अपने चैनल पे न्यू है, जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लो मेरे भाइयों, आपको नए नए अच्छे अच्छे वीडियोस दिलाता रहूँगा आपकी सिलेक्शन के लिए, ठीक है। सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है, कोई कॉस्ट नहीं है इसकी, आप सिंपल एक क्लिक के साथ सब्सक्राइब कर सकते हैं। और वीडियो अगर अच्छा लगा हो, समझाने का तरीका अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक भी कर दें, ठीक है। और इसके सिवा टेलीग्राम, टेलीग्राम का लिंक नीचे रहेगा, वहाँ पे आपको अपडेट्स मिलते रहेंगे। और Instagram का लिंक भी नीचे रहेगा, वहाँ पे आपको अगर कोई भी क्वेश्चन रहेगा, कोई भी क्वेरी रहेगी, उसके लिए आप वहाँ पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, ठीक है। सो आज के वीडियो में इतने ही क्वेश्चन थे, 50 क्वेश्चन थे। मिलेंगे कल और क्वेश्चंस के साथ, नए क्वेश्चंस के साथ। तो तब तक के लिए हैव अ गुड डे। जय हिंद, जय भारत।